विवादित रियलिटी शो Bigg Boss 17 में आयशा चंद दिनों के लिए टिकी थी, लेकिन उन्होंने कम समय में ही लाखों लोगों को अपना दीवाना बना लिया था। मुनव्वर फारूकी की एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी आयशा खान का बॉन्ड अभिषेक कुमार के साथ खूब पसंद किया गया था। यहाँ तक कि लोग यह भी मानने लगे थे कि शायद दोनों डेटिंग कर रहे हैं। हाल ही में आयशा खान ने अभिषेक कुमार के साथ एक रोमांटिक वीडियो भी शेयर किया था, जो देखते ही देखते इंटरनेट पर मिनटों में वायरल हो गया था। अभिषेक और आयशा की केमिस्ट्री लाजवाब थी। वैलेंटाइन डे पर दोनों के वीडियो ने उनके डेटिंग रूमर्स को और भी हवा देने का काम किया। आयशा खान ने अभिषेक संग अपने रिश्ते पर चुप्पी तोड़ी है। शुक्रवार को आयशा खान ने पेपराजी से बात करते हुए अभिषेक कुमार के साथ अपने रिश्ते पर बात की। जब पेपराजी ने आयशा से उनके और अभिषेक के रोमांटिक वायरल वीडियो से जुड़ा सवाल किया और पूछा कि क्या दोनों का आगे डेटिंग का कोई प्लान है, इस पर आयशा ने कहा कि वह वीडियो सिर्फ उनके म्यूजिक एल्बम के प्रमोशन के लिए था, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है। आयशा ने उन रूमर्स को भी खारिज किया जिसमें कहा गया कि वह और अभिषेक कोई म्यूजिक वीडियो करने वाले हैं। आयशा ने बताया कि वह अभी कोई म्यूजिक वीडियो नहीं कर रही हैं, उन्हें ऑफर्स मिल रहे हैं, लेकिन अभी वह कुछ अच्छे के इंतजार में हैं। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।